प्लट्टू बनाने के लिए मैंनी लिया है 300 ग्राम दूद। इसमें डालेंगे अभी नारियल पाउडर एक कब प्रिंस करके दलाते रहेंगे और एक बाउल चीनी डालेंगे इसमें चीनी एक बाउल से थोड़ा एक बाउल कम डालेंगे अगर कम रहेंगे तो और डाल देंगे इसको चलाते रहेंगे रागली चैसे यह चितने पाईए इसको इस तरह लगाता चलाते रहेंगे यह गाड़ा हो जाएगा देखे दूर दूबल के गाड़ा हो चुका है इसको अब ही ठंडा होनी देगे इसमें लाची पाउडर मिक्स करेंगे ठंडा हो चुका है मिक्सर इसको अब हाथ में लेके इसकी छोटे-छोटे बाल्स बना लेंगे इस तरह से अब सबी बॉल्स बना के तयार है और थोड़ी बर्फी भी इस येप में काट बना लिए है इसमें बर्फी टाइप में बना लेंगे शेप में और केटबरी को हम double boiler method से boil कर लेंगे मेल्ट कर लेंगे और थोड़े ड्राइफूट्स की है मैंने कट के विए इसको चोकलेट गॉल में डाल के इसके बाल्स बनाती है चोकलेटिको क्रस्च करके पाल में डाल देंगे सिक्रस्ट नहीं होती हो तो थोड़ा डूर्दाज और के इसको मैत कर देंगे तो इसको मेल्ट कर देगी थोड़ा दूट दाल देना है तो ज्यादा नहीं डालना है बसकि ये मेल्ट हो जाए हुआ ही दालना है जो ग्रेट मेल्ट हो चुकी है इसने डाइफोर्स तार्ट देंगे इसने कटे में डाल देंगे इसको उचिता से मिक्स करेंगे जादे बाइफोर्स को इसमें डिक करके रख देगे करेंगे इस पोस भी डिप करके स्ट्राइट में रखते जाएंगे करके करके इस तरह साथी को इसमें रखते हैं करके इसमें रखते हैं और बिना चोकलेट सीरप में डिप किए इनको हम नारियल के लड़ू की तरह भी सर्व कर सकते हैं इस तरह ये खाने में बेहदी लाजबाब है और लजीज है मेरे वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू